स्वागत है आपका अपने चैनल Eklavya Study Point पे और मेरा नाम है सचिन। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Geography का आपका फर्स्ट टर्म का cbse का क्वेश्चन पेपर किस तरीके से आने वाला है, क्योंकि cbse ने सैंपल पेपर रिलीज कर दिए हैं और हमने लगभग सभी सब्जेक्ट्स के और बना दिए हैं और जो बचे हुए हैं वो भी जल्दी बना देंगे। तो वीडियो को आपको एंड तक देखना है। आइए शुरू करते हैं। इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, अपना मैसेज मुझ तक पहुंचा सकते हैं, कोई भी आपकी कंफ्यूजन, कोई डाउट या कोई सजेशन आपको देना हो। यूजर नेम आपकी स्क्रीन के ऊपर है, आप इसको सर्च मार के मुझ तक पहुंच सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो class12 ESP new group आपको सर्च मारना है टेलीग्राम ऐप को ओपन करके, और आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर पाएंगे। वहां पे 12,000 से ज्यादा स्टूडेंट्स ऑलरेडी ज्वाइन हैं। और वेबसाइट पे आपको नोट्स मिल जाएंगे, history, political science, Hindi, English, physical education, geography, सभी के नोट्स अवेलेबल हैं। www.eklavyastudypoint.com पे आप जाके पढ़ सकते हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस लिखे होते हैं, ठीक है, सामान्य निर्देश जब आप क्वेश्चन पेपर को देखते हो, प्रश्न पत्र को। तो एक चीज आपको क्लियर कर दूं, cbse जो यहाँ पे सैंपल पेपर रिलीज करता है वो सिर्फ इंग्लिश मीडियम में होता है, पर हम हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम के बच्चों को पढ़ाते हैं। तो इसलिए आप ये कर सकते हो कि मैं आपको इस वीडियो में तो अच्छे से समझा दूंगा कि आपके प्रश्न पत्र में, आपके क्वेश्चन पेपर में कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, पर इसका आंसर मैं आपको नहीं बताने वाला हूं मैं यहाँ पे, क्योंकि हमारा जो उद्देश्य है वीडियो को बनाने का वो ये है कि आपको कम से कम पता होना चाहिए कि आपका पेपर किस तरीके से आएगा, क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे, ठीक है। बाकी हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स जो हैं वो गूगल पे ट्रांसलेट कर सकते हो आप प्रश्नों को, कोई भी इसमें बड़ी बात नहीं है, आराम से हो जाएंगे, ठीक है। और आपको समझा भी दूंगा मैं आगे। आइए देखते हैं क्या है। सेक्शन ए जो आपका खंड का होगा उसके अंदर आप देख सकते हो there are 24 questions, 24 question दिए होंगे आपको, उसमें से कोई भी 20 आपको करने हैं। तो आपको पता ही है MCQ में आपका पूरा पेपर रहने वाला है, ठीक है। तो पहला, दूसरा ऐसे MCQ इस तरीके से पूछे जाएंगे, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, सभी MCQ हैं, ठीक है। चार चार ऑप्शन इसके दिए होंगे और अगर आपने चैप्टर अच्छे से पढ़ा हुआ है तो आप अच्छे से कर पाओगे। फिर 9वां, 10वां, 11वां, 12वां, ठीक है, यहाँ पर भी आप देखोगे MCQ पूछे हुए हैं, 13वां, 14वां, फिर 15वां, 16वां। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो coffee plantation in Brazil are known as, जो आज भी बागान है कॉफी के ब्राजील के अंदर, उनको फेजेंडा नाम से जाना जाता है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। इस तरीके से आपके आने वाले हैं, ठीक है। और उस तरीके से हैं फिर 16, 17, 18, 19, 20, ठीक है। आगे देखते हैं क्या है। 21वां प्रश्न है यहाँ पे, 22वां, 23वां, डायरेक्ट डायरेक्ट पूछे हुए हैं, ठीक है, कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। जैसे कि वो among the following has introduced the concept of neo determinism, नवनिश्चयवाद, Griffith Taylor, ठीक है महोदय, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। इस तरीके से प्रश्न पूछे जाएंगे। फिर 24वां है, चार ऑप्शन है इसके। सेक्शन बी में आपके जो खंड ब, जो आपका खंड ख या खंड ब जो भी आप कहते हैं उसे सेक्शन बी को, उसमें टोटल 24 क्वेश्चन होंगे और 24 में से कोई भी 20 करने हैं आपको, ठीक है। अब आपको मैं बता दूं कि क्वेश्चन नंबर 25 से 29 तक जो है, जो क्वेश्चंस होंगे वो मैप पे आधारित हैं, नक्शे पर आधारित, मानचित्र आधारित, ठीक है। आपको इसको करना ही करना है। आपको इस तरीके से नक्शा दिया जाएगा, वर्ल्ड का मैप होगा, तो आपको यहाँ पे वर्ल्ड मैप में कुछ क्वेश्चन नंबर यहाँ पे हाईलाइट कर दिए जाएंगे, आपको बताना है कि क्या इसमें आना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से 25वां 26वां प्रश्न है यहाँ पे, 27वां प्रश्न है, 28वां प्रश्न दिया हुआ है यहाँ पे, 29वां दिया हुआ है। अब यहाँ पे है अगला 30 से लेके 48 तक, ठीक है, जो क्वेश्चन है इसमें से आपको कोई भी 15 करने हैं, ठीक है, कोई भी 15 करने हैं। 30वां प्रश्न है यहाँ पे, ठीक है, कुछ स्टेटमेंट्स दी हुई हैं आपको, कोई कथन दिया हुआ है, आपको बताना है कि क्या सही है। आगे है 31वां, ठीक है, इस तरीके से भी आपसे पूछा जाएगा। बस आप पेपर का डिजाइन देखो, ये वीडियो का उद्देश्य यही है कि आपको दिखाना कि पेपर कैसा आएगा, ठीक है। 32वां 33वां टोटल आगे आपको बताता हूँ मैं, 34, 35, ठीक है, और 36 मैच the following मिलान वाले भी प्रश्न आने वाले हैं। 37वां प्रश्न है यहाँ पे, 38वां और यहाँ पे 39वां, ठीक है, यहाँ पे भी आप कह सकते हो कि कुछ आपसे पूछा गया है अलग तरीके से। 40वां है यहाँ पे, और उसके बाद आगे 41वां, यहाँ पे भी कथन दिए हुए हैं दो, आपको बताना है कि कौन सा पहला कथन सही है या दूसरा सही है। फिर आगे 42वां है, यहाँ भी दो कथन दिए हुए हैं, बताना है कौन सा सही है। 43वां फिर मिलान करो वाला है। 44वें पे आपसे कुछ पूछा गया है यहाँ पे। 45वां है, ठीक है, आपको बताना है कौन सा सही से नहीं मिला हुआ है यहाँ पे, मिलान जिसका नहीं किया हुआ, कौन सा जोड़ा ऐसा है। और फिर 46वां फिर मैच वाला है, मैच the following. 47वें में फिर कथन दिए हुए हैं। 48वां आपका जो है आप कह सकते हो कि आपको बताना है कि सही जोड़ा कौन सा है, कुछ इस तरीके से है दिया हुआ, ऑप्शन भी है। सेक्शन सी स्रोत आधारित प्रश्न है, सोर्स वाले आपकी बुक के अंदर जो बॉक्स में दिए होते हैं, ठीक है, वहां से आपसे पूछा जाएगा। तो एक पैराग्राफ दे दिया है स्रोत आपकी बुक में से, और फिर उससे MCQ पूछे गए हैं। फिर उसके बाद ग्राफ वाले भी क्वेश्चन है, ठीक है, इस तरीके से आपको पता है जनांकिकीय संक्रमण सिद्धांत वाला जो है ये ग्राफ दिया हुआ है, यहाँ से फिर प्रश्न पूछे गए हैं। फिर आगे आप आओगे तो इन्हीं तरीके से मतलब आगे भी हैं यहाँ पे, ठीक है, कुछ प्रश्न पूछे गए हैं, आगे चलते हैं। और उसके बाद जो बच्चे विजुअली इम्पेयर्ड हैं उनके लिए जो है यही प्रश्न जो है, जो ग्राफ नहीं देख सकते उनसे अलग तरीके से प्रश्न पूछे जाएंगे। फिर डाटा बेस्ड, ठीक है, जो आपके आंकड़ों पर आधारित प्रश्न भी आएंगे, तो उसके लिए भी आपको MCQ दिए जाएंगे और आपको करना है। टोटली मतलब 60 प्रश्न हैं आपके MCQ वाले हैं सारे, तो आपका टाइम तो नहीं लगेगा, पर यहाँ पे सोचने में टाइम लगेगा, आपको फूक फूक के कदम रखना है, कुछ भी गलत करा तो सीधा नंबर गया आपका। तो हम आपके साथ यहाँ पे रहेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाते रहेंगे, हिंदी मीडियम में भी इंग्लिश मीडियम में भी सब बना रखा है हमने। इंग्लिश मीडियम का अभी हमने बनाना स्टार्ट ही किया है और आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, हिंदी मीडियम का ऑलरेडी पूरा है सब कुछ। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाले वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, thanks for watching.